Hi, I am Sushmita Banerjee. जैसे कि हमें पता है कि अभी तक कोरोना इंडिया से गया नहीं है और एक नई बीमारी आ गई, black fungus. तो हम सबको इसके symptoms, प्रिवेंशंस जानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हम इससे सेफ रह सकें। तो चलिए आज इसके बारे में बात करते हैं। पिछली बार मैंने लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप के ऊपर एक video बनाई थी, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। black fungus है क्या? दोस्तों, black fungus को हम खा सकते हैं, ये एक मशरूम है और इसके काफ़ी हेल्थ बेनिफिट्स हैं। नहीं, मैं मजाक नहीं कर रही, सच में। लेकिन लेकिन ये वाला black fungus उस खाने वाले black fungus से अलग है। तो जो खाने वाला black fungus है उसे वुड एयर भी कहा जाता है और उसका कलर एक्चुअली में ब्लैक होता है। पर जो बीमारी वाला black fungus है उसका नाम है mucormycosis और इसके कलर की वजह से नहीं, एक्चुअली इसके इन्फेक्शन से स्किन का कलर ब्लैक हो जाता है, इसलिए इसका नाम black fungus है। सिम्टम्स, इसके काफ़ी कॉमन सिम्टम्स है, जैसे कि साइनस, सर दर्द, बुखार, सर्दी, सांस लेने में तकलीफ, नाक से खून बहना, स्किन का कलर ब्लैक या रेड हो जाना, ऐसे कई सिम्टम्स। black fungus कब होता है? जनरली जो डायबिटीज़, कैंसर या कोरोना के पेशेंट्स हैं उनको ये होने के काफ़ी चांसेस हैं। और अगर आपका इम्यूनिटी कम है तब भी आपको खतरा है। और ये फंगल इन्फेक्शन जनरली एयर या मिट्टी से या सड़ी हुई खाना खाने से हो सकता है, पर कोविड की तरह ये इंसान से इंसान में नहीं फैलता। ये कितना खतरनाक है? वैसे तो ये फंगस कुछ नया नहीं है, नाइनटीन्थ सेंचुरी से ही लोग इन्फेक्टेड होते थे और इंडिया में इसका रेट दुनिया में सबसे ज़्यादा है, क्योंकि इसको हमारे देश का वातावरण काफ़ी पसंद है और एनिमल्स में भी ये डिजीज़ होती है। वैसे तो ये सभी उम्र के लोगों को हो सकता है और ये डिजीज़ होने से लोग अंधे हो सकते हैं और 50% से 90% मरने का भी चांस है। पर डरिए मत, अगर हो तब ना, ये डिजीज़ काफ़ी रेयर है। black fungus को प्रिवेंट कैसे करें? कोरोना के जो प्रिवेंशन है, जैसे मास्क पहनना, ढके हुए कपड़े पहनना, बाहर ना जाना, इम्यूनिटी पावर को बढ़ाना, ये सब तो आपको करना ही है। और उसके साथ आपको शुगर कंट्रोल में रखना है, बिना प्रिस्क्रिप्शन के स्टेरॉइड्स ना लेना, और अगर आपको कोरोना होता है तो ऑक्सीजन सिलेंडर को रेगुलर क्लीन करना और अपने आप को और आसपास के एनवायरनमेंट को साफ रखना। तो ये सारी चीज़ आपको ध्यान में रखना है, तो इसका होने का चांस काफ़ी कम है। आशा करती हूँ आपको आज की video हेल्पफुल लगी है।
एक बीमारी गई नहीं कि दूसरी आ गई। समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं और क्या नहीं। तो इम्यूनिटी को स्ट्रांग करो और बीमारियों को छू मंतर छू करो। video अच्छी लगी हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and stay healthy.